हेलो दोस्तों दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कक्षा दसवीं का अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर 2021 बाईस विषय हिंदी। तो देखिएगा दोस्तों, वीडियो को देखिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपकी कक्षा दसवीं का जो हिंदी का अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर है, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। हाँ दोस्तों, प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक तेईस तक पूरा का पूरा पेपर हल सहित बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों तो चलिएगा दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बिना कुछ देरी किए हुए। तो देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहले दिए गए हैं उद्धव ने गोपियों को क्या संदेश दिया। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा आपका का नंबर का, जिसमें लिखा है योग साधना का। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का विकल्प, जिसमें दिया गया है श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा रति। देखिए खा नंबर में लिखा हुआ है रति। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है कस्बे के चौराहे पर किसकी प्रतिमा लगी। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा खा नंबर का, जिसमें लिखा है सुभाष चंद्र बोस की। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है बाल गोविंद भगत बा, बाल गोविंद बाल गोविंद भगत साहब किसे कहते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका गा नंबर का, जिसमें लिखा हुआ है कबीर को। और इसके बाद आता है पांचवें नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है मुँह की खाने का क्या अर्थ है। तो देखिएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा। रुकिए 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 दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। यदि आप लोगों ने अभी तक इस YouTube channel M R science lover को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, और साथ ही दबा लेना है बेल आइकन घंटी को, और वीडियो को कह देना है लाइक। तो चलिएगा दोस्तों, वीडियो को कहते हैं स्टार्ट, और आप लोगों के लिए बताते हैं आपके पेपर का अगला प्रश्न एवं प्रश्न विकल्प नंबर पाँच। तो देखिए विकल्प नंबर पाँच में दिया गया है मुँह की खाने का क्या अर्थ है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा घा नंबर का, जिसमें लिखा हुआ है पराजित होना। और इसके बाद आता है छठे नंबर का, जिसमें लिखा है भोलेनाथ का वास्तविक नाम क्या था। तो इसका सही आंसर आ जाएगा का नंबर का, जिसमें लिखा है तारकेश्वर नाथ। क्या आ जाएगा? तारकेश्वर नाथ। और इसके बाद आता है दोस्तों प्रश्न क्रमांक दो, जिसमें लिखा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखिए इसमें आपका पहला रिक्त स्थान दिया गया है श्री कृष्ण खाली स्थान पढ़ आए हैं। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा राजनीति। श्री कृष्ण राजनीति पढ़ आए हैं। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है खाली स्थान कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा उज्ज्वल गाथा। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है महाकाव्य में जीवन का खाली स्थान चित्रण है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा समग्र, यानी कि महाकाव्य में जीवन का समग्र चित्रण होता है। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है श्रृंगार रस का स्थायी भाव खाली स्थान है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा रति। देखिए दोस्तों कहीं कहीं पढ़ने में दिक्कत आ जाती है दोस्तों, एक साथ बोलना पड़ता है, उसमें दिक्कत हो जाती है, तो दोस्तों उसके लिए माफ़ कर देना। और इसके बाद आता है दोस्तों पाँचवें नंबर का, जिसमें लिखा है नेताजी का चश्मा गद्य की खालिस्तान विधा की रचना है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा कहानी। और इसके बाद आता है पाँच छठे नंबर का, जिसमें लिखा है क्रमवाच्य में क्रिया खाली स्थान के अनुसार होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा कर्ता, यानी क्रमवाच्य में क्रिया कर्ता के अनुसार होती है। और इसके बाद आता है आठवें नंबर छठ सातवें नंबर का रिक्त स्थान, जिसमें लिखा है जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर खाली स्थान नहीं थी। क्या नहीं थी दोस्तों? नाक। जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर नाक नहीं थी। और इसके बाद आता है अगला प्रश्न, जिसमें लिखा है सही जोड़ी बनाइए। तो देखिए इसमें आपका पहला प्रश्न दिया गया है गिरजा कुमारी माथुर, और इसका मिलान हो जाएगा खा नंबर में, जिसमें लिखा है नई कविता के कवि। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का जोड़ी, जिसमें लिखा है वीर रस, और इसका मिलान हो जाएगा आपका का नंबर में, जिसमें लिखा है उत्साह स्थायी भाव। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है स्त्री शिक्षा से, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका घा नंबर में, जिसमें लिखा है देश का गौरव बढ़ेगा। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है माता पिता, और इसका मिलान हो जाएगा आपका ग नंबर में, जिसमें लिखा है द्वंद्व समाज। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है आटे की गोलियाँ, और इसका मिलान हो जाएगा आपका चार नंबर में, जिसमें लिखा है मछलियों के लिए। और इसके बाद आता है छठे नंबर की जोड़ी, जिसमें लिखा है हिरोशिमा कविता, और इसका मिलान हो जाएगा आपका एड़ा नंबर में, जिसमें लिखा है रेलगाड़ी में लिखी गई। तो देखिए इस प्रकार आपके प्रश्न क्रमांक तीन हो गए। और इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक चार, जिसमें लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द या एक वाक्य में लिखिए। तो देखिएगा इसमें आपका पहला प्रश्न लिखा है गोपियां किसे प्रेम करती हैं, तो इसका सही आंसर आ जाएगा श्री कृष्ण को। और दूसरे नंबर का आता है साहित्य लहरी किसकी रचना है, तो इसका मिलान आ जाएगा सूरदास की। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है रसों की संख्या कितनी मानी गई है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा नौ, रसों की संख्या नौ मानी गई है।
और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है भारत किस किस वर्ष में स्वतंत्र हुआ था? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सन उन्नीस सौ सैंतालीस में। और इसके बाद अब आता, आता है पाँचवें नंबर का, जिसमें लिखा है जिन शब्दों से करने या होने का बोध होता है वे क्या कहे जाते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा क्रिया, यानी कि क्रिया कहे जाते हैं। और इसके बाद आता है छठे नंबर का, जिसमें लिखा है यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा अव्ययी भाव। और इसके बाद आता है सातवें नंबर, यानी कि अस, सातवें नंबर का प्रश्न है, जिसमें लिखा है माता का आंचल में कहाँ की संस्कृति का अंकन हुआ है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा देहाती संस्कृति। तो देखिए दोस्तों, इसका हमने आप लोगों को प्रश्न ए हुए प्रश्न क्रमांक चार और प्रश्न क्रमांक चार पूरा होने के बाद आता है प्रश्न क्रमांक पाँच, जिसमें लिखा हुआ है निम्नलिखित वाक्यों में सत्य असत्य लिखिए। तो देखिएगा दोस्तों, इसमें आपका पहला सत्य असत्य दिया गया है, श्री कृष्ण ने गोपियों के पास उद्धव को भेजा था। तो देखिए दोस्तों, ये तो आप सभी लोग जानते होंगे, आपने भी श्री कृष्ण कृष्ण लीला महाभारत देखी होगी, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो ये हो जाएगा आपका सत्य। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर का, जिसमें लिखा है अस अस्थिर मनोविकार स्थायी भाव कहलाते हैं। तो ये आपका हो जाएगा असत्य। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है वीर रस का स्थायी भाव क्रोध होता है। तो ये हो जाएगा आपका असत्य। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है बाल गोविंद भगत गृहस्थ नहीं थे। तो ये हो जाएगा आपका असत्य। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जिसमें लिखा है जिस क्रिया को, जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है वह सकर्मक क्रिया होती है। तो यह हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका क्या, सत्य। और इसके बाद आता है ये आपका देखिए चौथ पाँचवें नंबर का सत्य है आपका, ठीक है। और इसके बाद है छठवें नंबर का, जिसमें लिखा है मूर्तिकार को पहाड़ों पर नाक का पत्थर मिल गया था। तो ये हो जाएगा आपका असत्य। तो देखिए दोस्तों, हमने आप लोगों के लिए प्रश्न क्रमांक एक, दो, तीन, चार, पाँच बता दिए हैं। दोस्तों यदि हम पूरा का पूरा पेपर इसी वीडियो में बताते हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो देखिएगा दोस्तों, ये आपका पार्ट एक समझ लीजिए दोस्तों, और बहुत ही जल्द हम आप लोगों के लिए पार्ट दो अपलोड करने वाले हैं, जिसमें आप लोगों के लिए संपूर्ण हल देखने को मिल जाएगा। यानी कि इसमें हमने प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक पाँच तक दिया है, और जो हमारा जो दूसरा पार्ट आएगा उसमें प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक तेईस तक संपूर्ण हल रहेगा। तो देखिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में कह दें शेयर, चैनल को कह दें सब्सक्राइब।
दोस्तों आप लोगों के लिए बता दें कि ये जो पेपर हमने आप लोगों के लिए बताया है यह एक मॉडल पेपर है। दोस्तों इस पेपर को ओरिजिनल पेपर समझने की भूल ना करें। और दोस्तों देखिए, आप लोगों के लिए बता दें ये जो मॉडल पेपर हमने आप लोगों के लिए बताया है इसमें से आपके काफ़ी ज़्यादा प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों एक मॉडल पेपर हमने कक्षा 10वीं का विज्ञान का बताया था, जो शायद आप लोगों ने देखा होगा वीडियो। यदि आप लोगों ने कक्षा 10वीं का विज्ञान का मॉडल पेपर देखा है तो आप लोगों ने मिला सकते हो दोस्तों, मिलान कर सकते हो उस पेपर का। काफ़ी ज़्यादा प्रश्न उस पे उस मॉडल पेपर में से आपके लिए देखने को मिले होंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार से ये भी एक मॉडल पेपर है दोस्तों। अब आगे आपकी मर्जी है कि आप लोग इसे किस प्रकार से याद करना चाहते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर दीजिए दोस्तों, जितना जो कछु होता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।